जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पढ़ जाएं तो आवाज भूलंद करनी पढ़ती है बोल किलब आजाद है तेरे द्यूस क्लिक पर मेरे साथ बोल किलब आजाद है तेरे बोल सबा अब तक तेरी है न्यूस क्लिक की स्वतंत्र और आजाद पत्रिकारिता को समर्थन दीजिए इस लिंक पर क्लिक कीजिए जॉइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबर्शिप को ग्रहन कीजिए आपके सामने तीन विकल्ब न्यूस कार बोल के लिए बाजाद है तेरे मैं अभिसार शर्मा मैं ये समझना शाहता हूं मोदी सरकार से कि ट्विटर पर भारती जनता पार्टी की जो सरकारे हैं वो जिस तरह से अंकुष लगा रही हैं जिस तरह से टार्गेट कर रही है आपको मशवरा कौन दे रहा है आप आखिर इस तरह का सियूसाइड क्यों कर रहे हैं मेरे भाई आप करना क्या चाहते हैं क्या आप जानते हैं कि ट्विटर के खिलाफ दो F.I.R. दर्श कर दी गई है वो F.I.R. क्या है उसकी चर्शा मैं बाद में करूंगा अगर सबसे पहले मैं आपका ध्यान खीचना चाहूंगा कुछ खबरों की तरफ भारती जहता पार्टी वेस्ट बेंगॉल ने आज से करीब एक महीने पहले ये खबर प्रसार प्रचार किया था कि उनका एक कार करता है मानिक मोहित्र उन्हें सीताल कुछी में चुनाव के बाद हुई हिंसा में मौत के घाट उतार दिया गया बाद में पता चला वो शक्स दरसल इंडिया टुड़े का एक पत्रकार है अब रोर बैनर जी वो आया भया मैं जिन्दा हूँ तो इस जूट का परचार परसार कोई और नहीं बलकि बीजेपी कर रही थी अब इस दूसरी खबर की तरफ देखिए दोस्तों ये तस्वीर है ब्राजील की और भारती जनता पार्टी ने देश की जनता को ये बताया कि देखो चुनाव के बाद किस तरह से बीजेपी के एक कारकरता को टीमसी का कारकरता बेरहमी से मौत के घाट उतार रहा था फाक्ट शिक में पता चला कि ये ब्राजील की खबर है अब ये खबर देखिए दोस्तों आपके स्क्रीन्स पर एक ट्वीट है ये हैं बीजेपी की सांसद शोबा करंद लजे शोबा करंद लजे ने इस समारो में जो आज से कई महिनों पहले हुआ था जिसमें वो सरकार के नागरिक्ता बिल का समर्थन कर रही थी CAA का समर्थन कर रही थी मैं आपको वो तस्वीर दिखाऊंगा सिर्फ ये ट्वीट दिखा रहा हूँ आप जानते इनों ने भारत के जम्मू कश्मीर को पाकिस्सा बतला दिया था मैं ये समझना चाहता हूँ कि आज तक भारती जनता पार्टी की इस सांसद ने अपना ये ट्वीट डिलीट क्यों नहीं किया हटाया क्यों नहीं क्योंकि ये तो देश का अपमान कर रही है ना अब मैं आपको बतलाता हूँ कि ट्विटर के खिलाफ कौन से दो केसस दर्श किये गए जी हाँ सबसे पहले मैं आपको बतलाना चाहूँगा मद्ध प्रदेश में उनके खिलाफ एफायार दर्श किया गया है सेक्शन 505 IT Act मद्ध प्रदेश सरकार का ये कहना है और मैं आपको सुनवाँगा वहां के ग्रेह मंतरी की बात उनका ये कहना है कि इन्होंने भारतिय ज्ञंडे का अपमान किया है भारतिय तिरंगे का अपमान किया है क्या कह रहे है नरुत्तम मिश्व पहले आप खुछ सुनें बहुत गंभीर किस्मिकी सिकाइट जो टीटर के बारे में आई भारत के नक्से के सम्मण कि आए और उसको सामाजीक छेत्रों की लोगों ने राजनेतेक छेत्रों की लोगों ने साइबर की क्राहिमें जाकर करके रिपोड डाली थी जिसको अधिकारियों ने संग्यान में लेकर विभेचना कर भाराव पांसों पांच बटे दो कापराद मनीस माईश्वरी जी के बारे किया मैं सवाल पूछना चाहता हू नरुतम मिश्व जी से नरुतम जी मुझे बताइए शोभा जी ने जो गुनाह किया उन पर कोई आक्शन नहीं लिया गया आक्शन तो दूर की बात शोभा जी ने अपनी गलती तक को स्वीकार नहीं किया उस तस्वीर में जहां मेरे देश की तरंगे का अपमान किया जा रहा था आपने कोई आक्शन लिया उनके खिलाब बताइए कोई आक्शन लिया बड़ी बड़ी बातें आपसे करवा लो हकीकत यह है कि भारती जनता पार्टी का राष्टुबाद जूटा है आप देश को मूर्ख बना रहे हैं अपने राष्टुबाद के नाम पर और बात यहां नहीं रुकती ट्विटर पर एक और कारवाई की गई है इस खबर को पढ़िये डेली पुलीस साइबर सेल फाइल्स एकेस अगेंस ट्विटर पर चाइल्ड पुर्नोग्राफिक कंटेंट ऑन देर प्लाटफॉर्म इस पर उन्होंने ट्विटर पर केस कर दिया मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि अगर आपको ट्विटर पर ही कारवाई करनी थी इंस्टेरग्राम पर भी करते क्यूंकि अगर बच्छों को लेकर आपती जनक साहित कहीं दिखाई देता है तो यहां पर भी दिखाई देता है है ना ट्विटर 2019 से पहले तक दोस्तों इनका पूरा परोपेगांड़ा का प्रसार प्रशार कर रहा था ट्विटर के अंदर भारती जनता पार्टी के जो समर्थक थे जहर फेलाते थे उन पर उस वक्त कोई आक्शन नहीं लेता था और खुद देश के आईटी मिनिस्टर कानून मंत्री रवीश अंकर प्रसाद ने ट्विटर की तारीफ की थी आज से कुछ सालों पहले जब ट्विटर इनकी जेब में था आपको अंदाजा है कि आप लोग क्या कर रहे हैं आपको अंदाजा है कि इस से देश की साख पर क्या नुकसान पहुँच रहा है और सबसे बड़ी बात अगर आपकी लड़ाई ट्विटर से घलत जानकारी ब्रामक जानकारी पर हो है तो मैं ये समझना चाहता हूँ कि जिनके घर शीशे के होते हैं वो कपड़े लाइट आफ करके बदोलते हैं समझे अब मैं आपको बताता हूँ कि भारती जानता पार्टी क्या करती रही है दोस्तों वायर की एक खबर है बिश्नूपुर से भारती जानता पार्टी सांसदें सौमित्र खान युवा मोर्चा के अध्यक्षें उन्हों ने ये बताया था कि नानूर बीरभूम में एक बीजेपी की वरकर का बलातकार हुआ और यही नहीं इंडिया टुडे के एक एक एग्जेक्टिव एडिटर है दीप भलदर उन्होंने भी ये भ्रामक और गलत जानकारी पेश की बाद में CID ने इस जानकारी को गलत पाया वेस बेंगौल पुलीस ने इस जानकारी को गलत पाया ये तो आपके सांसद कर रहे थ समाज के अंदर आराजकता फैला रहे थे मैं समझना चाहता हूँ बीजेपी से आपने क्या आक्षिन लिया चलो ममता बैनर जी की पूलीस को काईदे से इस दीप हलदर और सौमित्रिखान पर आक्षिन लेना चाहिए था इन्होंने नहीं लिया और मैंने कारकर्ण के शुर के एक वीडियो को आज तक के पत्रकार कमलेश सिंग ने इसका प्रचार प्रसार किया ये बताती हुए कि देखो पश्चिम मंगाल में किस तरह की इंसा हो रही है कमलेश सिंग पर कोई आक्षिन नहीं लिया गया बाद में कमलेश सिंग ने अपना ट्वीट डिलीट कर दिय अब आपकी स्क्रीन्स पर ये है CID West Bengal ने किस तरह से खबर को जूटा करार दिया है प्रीती गांधी इनकी महिला मोर्शा की एक बीजेपी नेता है उन्होंने क्या किया एक वीडियो चला दिया उस वीडियो में लोग गोलियां चला रहे हैं और पीछे गाना चल रहा है खेला यहां गोलियां चल रही है और खेला होबे का गाना चल रहा है बाद में पता चला कि वीडियो कुछ और था और आडियो कुछ और है और इसम दोनों को जोड़ दिया गया था मैं समझना चाहता हूँ प्रीती गांधी पर क्या भारती जनता पार्टी की किसी सरकार ने F.I.R पर दर्श किया काईदे से ममता बैनर जीव को भी करना चाहिए था मगर मैं ये खबरें आपको क्यों बतला रहा हूँ मैं ये खबरें आपको सिर्व इसलिए बतला रहा हूँ कि भारती जनता पार्टी के स्टैंडर्ड्स के डबल स्टैंडर्स हैं आपके तोरे माबदंड हैं आप सिर्फ एक फलसफे का अनुसरन करते हैं जो कि मोदी जी ने बहुत खुबसूरती से बयां किया था क्या कहा था मोदी जी ने आप खुद सुनिये जूट बोलो बार बार जूट बोलो जो भी बोल सकते हैं सब जूट बोलो जहां भी बोल सकते हैं जूट बोलो जितनी बार बोल सकते हैं जूट बोलो जी हां जूट बोलो जूट बोलो और जूट बोलो और एक और बात कही थी मोदीजी ने याद है हिपोक्रिसी की भी कोई सीमा होती है क्योंकि आप लोग समाच के अंदर इस तरह से जहर फैलाते रहेंगे आप इस तरह से नफरत फैलाते रहेंगे और फिर आप ये उम्मीद करते हैं कि जब ट्विटर से कोई गलती हो जाए तो आप उन पर आक्शन लें अगर ट्विटर वाकई कोई गलती कर रहा है तो आप जरूर उन पर आक्शन लीजिए मगर आप servicely action ले रहे हैं क्योंकि Twitter ने हाल के दुन्यों में आपकी पोल खोल कर रख दी है और इसके लावा कुछ नहीं और एक और बात मैं आपको बताता हूँ दोस्तों हो क्या रहा है कि कई जो American companies हैं आज की तारीक में वो अपने दफ्तरों को Singapore और Dubai shift कर रहे हैं भारत से क्यों क्योंकि उनको डर लगा हुआ है कि भारत के अंदर उनके जो officials हैं उनके जो मुलाजिम हैं उन पर निशाना साधा जाएगा आज मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ ऐसे में भारत के अंदर कौन आकर invest करना चाहेगा ऐसे में भारत के अंदर विदेशी निवेश कैसे आएगा ऐसे में आगे भारत कैसे बढ़ेगा मैं आज की तारीक में मोधी सरकार को एक चुनोती देना चाहता हूँ अगर आपको ट्विटर से इतनी आपती है तो मैं आपको चुनोती देता हूँ मोधी सरकार की जो पूरे मंत्री हैं आपके तमाम सांसद हैं आप ट्विटर क्यों नहीं छोड़ देते हैं छोड़ दो ट्विटर जिस प्रचार तंत्र का इस्तमाल आप एक अरसे से करते आ रहे थे आज वही प्रचार तंत्र आप पर हावी हो रहा है क्योंकि विपक्ष लगातार मजबूत हो रहा है सरकार से सवाल करने वाली ताक्तें लगातार मजबूत हो रही है अगर कोई मेरे तिरंगे का अपमान करता है तो बिलकुल उस पर कारवाई होनी चाहिए मगर उस संस्था को तिरंगे पर कुछ कहने का अधिकार नहीं है जिसने पचास साल तक अपने दफ्तर में तिरंगे को नहीं फैराया और मैं बात कर रहा हूँ RSS की और मेरे खालते साल दो हजार दो में जब तीन युवा नागपुर में RSS के मुख्याले में घुसकर तिरंगा फैरानी की कोशिश करते हैं तो RSS ने उनके खिलाफ केस कर दिया था मुखदमा कर दिया था तिरंगा फैरानी के लिए तो कम से कम मुझे आप से नहीं सुनना है कि राष्टबाद क्या होता है पहले उसे पढ़िए, समझिए, अपने इतिहास को देखिए कौन थे जो अंग्रेजों के सामने गड़गडा रहे थे वो कौन थे जो मुसलिम लीक के साथ कंधे से कंधा मिलाकर भारत छोड़ो आंदोलन में देश के साथ नहीं थे जी हाँ, RSS, हकीकत ये है इसलिए मुझे आप से किसी भी सूरत में राष्टबाद का पाठ नहीं पढ़ना है दोस्तों जब देश का अपमान होगा तो पूरा देश साथ खड़ा होगा देश की इज़त को डिफेंड करने के लिए, देश की असमिता का सम्मान करने के लिए मगर जब राजनीती के लिए आप राष्टबाद जैसे शब्दों का इस्तमाल करते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ दोरे माबदंड है और उसका मकसद सिर्फ कुछ चंद वोट्स हासिल करना है और उसके इलावा कुछ नहीं आज सही माइनों में आप एक्स्पोज हो चुके हैं आज सही माइनों में बादशाह के तन पर एक भी कपड़ा नहीं है हकीकत आपके सामने है और आप उससे मूह नहीं मोड़ सकते नमस्कार